जय हिंद दोस्तों। तो आइए दोस्तों, आप सभी का फिर से एक नए वीडियो पर स्वागत है। चलिए दोस्तों, आज हम आप लोगों को बताएंगे बोर्ड परीक्षा 2023 के लिए आप अंतिम के परीक्षा देने से 1 महीना पहले पढ़कर किस तरह से पढ़ें जिससे कि आपका बोर्ड एग्जाम में 90 प्लस नंबर हो और 400 प्लस नंबर आपका आ जाए। तो दोस्तों आज उसी के बारे में आपको हम पूरा क्लियर करके बताएंगे, तो आप लोग मेरे साथ जुड़े रहिए और एक एक चीज को समझिए। अगर इतना कर लेते हैं तो आप निश्चित रूप से एग्जाम में सफल होइएगा और अपने माता पिता का नाम रोशन करिएगा, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, समझेंगे। जैसा कि लिखा हुआ है कि बोर्ड परीक्षा 2023 के लिए, ठीक है दोस्तों, बोर्ड परीक्षा के 1 महीना पहले बस इतना पढ़ लो। दोस्तों केवल इतना पढ़ना है, कितना पढ़ना है वो हम आगे बताएंगे और क्या-क्या करना है सारा चीज बताएंगे। ज्यादा नहीं है वीडियो, थोड़ा 2 से 4 मिनट आप लोगों के भविष्य का सवाल है। 2 से 4 मिनट अगर आप पढ़ लेते हैं, समझ लेते हैं, तो आप पूरा जीवन सफल हो जाइएगा, ठीक है। तो बोर्ड एग्जाम देने से 1 महीना पहले आपको क्या-क्या पढ़ना है वो सारा चीज अभी हम बतला देते हैं और आप लोग सही ढंग से समझ लीजिए, ठीक है। देखिए, अगर आप लोग 1 महीना पहले पढ़ते हैं तो 90 प्लस मार्क्स आपका बोर्ड एग्जाम में पक्का आएगा, ठीक ना। चलिए, एक वर्ष की पढ़ाई मात्र 1 महीने में। जी हाँ दोस्तों, जो स्टूडेंट पूरा साल पढ़ा होगा और आप अगर 1 महीना पढ़ते हैं तो आप 1 महीना में सफल होइएगा और अच्छा नंबर लाइएगा, ठीक है। तो वीडियो को आपको अंत तक जरूर देखना है, तब जाकर समझ में आएगा। क्लियर है? एक वर्ष बराबर 1 महीना। जी हाँ दोस्तों, एक वर्ष का मेहनत केवल आपको 1 महीने में करना है और कैसे करना है समझिएगा। अगर ये सारा चीज कर लेते हैं तो 95% मार्क्स आपका जो है पक्का आएगा। क्लियर ना? तो चलिए दोस्तों, एक एक चीज को बारीकी से समझेंगे और समझेंगे कि कैसे कैसे पढ़ना है और क्या क्या पढ़ना है। तो रूल नंबर फर्स्ट को पहले हम समझ लेते हैं दोस्तों। अब आपके सामने है रूल नंबर फर्स्ट। देखिए क्या करना है समझिएगा। सभी सब्जेक्ट का इंपोर्टेंट क्वेश्चन जरूर पढ़ें। देखिए पूरा बुक नहीं पढ़ना है। अब जो आपको टीचर के द्वारा बताया जा रहा है कि ये इंपोर्टेंट है, वेरी इंपोर्टेंट है, वीवीआई क्वेश्चन है, तो उसी को केवल पढ़ना है और वो भी पढ़ना है लिख लिख कर। जितना आप लिख लिख कर किसी भी सब्जेक्ट का इंपोर्टेंट क्वेश्चन आंसर बनाते हैं उतना ही आपको ज्यादा याद होगा। जितना दोस्तों बता रहे हैं जरूर फॉलो करिएगा, अगर नहीं करते हैं तो बाद में बहुत पछताइएगा। तो सभी सब्जेक्ट का, ऐसा नहीं है कि एक सब्जेक्ट का, सभी सब्जेक्ट का इंपोर्टेंट क्वेश्चन जरूर पढ़ें, वो भी लिख लिख कर। क्लियर है? तो ये समझ में आ गया होगा। चलिए अब आगे है दूसरा, सभी चैप्टर का वन शॉट रिवीजन करें इंपोर्टेंट टॉपिक का।
दोस्तों जितना भी आपको बताया जा रहा है, ठीक है, मोस्ट वीवीआई क्वेश्चन, आप सभी चैप्टर का वन शॉट रिवीजन ज्यादा करें। जितना रिवीजन करिएगा आप उतना ही स्ट्रांग हो जाइएगा। और हम बता दें कि ये केवल आपको 1 महीना करना है, केवल 1 महीना। अगर ईमानदारी से 1 महीना कर लेते हैं तो हम पक्का गारंटी के साथ कहेंगे कि आप लोगों का पेपर बहुत ही अच्छा जाएगा, बहुत अच्छा जाएगा, ठीक है। तो इंपोर्टेंट जितना भी क्वेश्चन है उसका आप रिवीजन जरूर करें, ठीक है। फिर देखिए आपको क्या करना है, 3 नंबर में प्रीवियस ईयर पेपर को जरूर सॉल्व करें। दोस्तों प्रीवियस ईयर पेपर जैसे क्वेश्चन बैंक हो गया, तो क्वेश्चन बैंक अगर आप लेते हैं तो उसमें से आपको यह देखना है तीन से चार वर्ष पहले, तीन से चार वर्ष पहले का जो भी क्वेश्चन है, ठीक है, जो पूछा गया है वो सारा क्वेश्चन आप अपने नोटबुक में उतार लें और उसी को बनाएं और याद करें। जितना आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को तैयार करिएगा आपको ये लगेगा कि अब बोर्ड एग्जाम में इससे ज्यादा कुछ नहीं पूछेगा, और यही होता है बोर्ड पेपर में, यही होता है, इससे ज्यादा नहीं पूछेगा। तो आप लोग प्रीवियस ईयर पेपर जरूर करें, क्वेश्चन बैंक जरूर कर लें। दोस्तों क्वेश्चन बैंक का अगर इंपोर्टेंट क्वेश्चन आंसर लेना चाहते हैं तो आप लोग कमेंट करें, हम पूरा का पूरा सभी सब्जेक्ट का इंपोर्टेंट मोस्ट वीवीआई क्वेश्चन करवाएंगे, लॉन्ग क्वेश्चन और शॉर्ट क्वेश्चन भी, ठीक है। अगर लॉन्ग क्वेश्चन आप लोगों को नहीं याद होता है तो उसके लिए भी वीडियो बन चुका है, वो भी हम आप लोगों को देंगे। चलिए दोस्तों अब हम आगे बढ़ते हैं। दोस्तों अब आपके सामने है रूल नंबर 4, बोर्ड द्वारा जारी मॉडल पेपर। दोस्तों जो बोर्ड जो जारी करता है मॉडल पेपर उसको और सैंपल पेपर को जरूर सॉल्व करें, ठीक है। जो बोर्ड के द्वारा मॉडल पेपर जारी किया जाता है उसको एक बार आप लोग सही ढंग से जरूर पढ़ लीजिएगा, उसी से रिलेटिव सारा क्वेश्चन रहता है, ठीक है, क्योंकि वो बोर्ड खुद ही जारी करता है कि आप लोग इतना पढ़ लें और इस इतना पढ़ लेंगे तो आप टॉपर में आपका नाम भी आ सकता है, ठीक है। तो मोड जो बोर्ड द्वारा जारी किया जाता है मॉडल पेपर उसको आप लोगों को एक बार जरूर पढ़ लेना है, क्लियर है। चलिए अब 5 नंबर में है कि अब आप ज्यादा से ज्यादा सेल्फ स्टडी करें। जी हाँ दोस्तों, देखिए self study is the most powerful होता है, ठीक है। देखिए अगर आप अंतिम के समय में 1-2 महीना पहले जितना सेल्फ स्टडी करिएगा, जितना सेल्फ स्टडी करिएगा वही आपका बोर्ड एग्जाम में ज्यादा नंबर दिलाएगा। तो हम यही कहेंगे कि जो भी जहां भी पढ़ चुके हैं उसको अपने नोटबुक में लिख लीजिए और घर पर ज्यादा समय दीजिए, घर पर ज्यादा समय दीजिएगा। घर पर अगर आप ज्यादा समय देते हैं तो आपका पेपर अच्छा जाएगा, क्योंकि सेल्फ स्टडी करिएगा नहीं तो आपको जो टीचर द्वारा बताया गया क्वेश्चन आंसर रहेगा वो कैसे याद करिएगा, तो उसको तो आपको समय देना होगा उसके लिए। तो आप सेल्फ स्टडी यानी ज्यादा से ज्यादा करें, ठीक है।
अब आपको वही पढ़ना है जो एग्जाम में पूछा जाता है, पूरा बुक नहीं पढ़ना है, ठीक है। अब आपको वही पढ़ना है जो आपके board exam 2023 में पूछा जाता है, ठीक है। और उसी क्वेश्चन को आप इस तरह से तैयारी करें कि आपका बोर्ड एग्जाम में 95% मार्क्स पक्का आ जाए और तैयारी आपको उसी ढंग से करना है। अगर आप लोग चाहते हैं कि बोर्ड एग्जाम से रिलेटिव सारा क्वेश्चन आपको हम करा दें तो आप लोग कमेंट करिएगा, सारा क्वेश्चन लॉन्ग क्वेश्चन, ठीक है, long question and short question सारा करवाएंगे और ऑब्जेक्टिव भी करवाएंगे, तो आप लोग कमेंट करिएगा, ठीक है। आने वाला सभी वीडियो आपको मिलता रहेगा। तो वीडियो कैसा लगा, अगर अच्छा लगा तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा ताकि आने वाले सभी वीडियो आप लोगों के पास पहुंचता रहे। मिलेंगे दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।